Good morning friends, Aru legal academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि पुलिस जैसे ही किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करती है तो उसके साथ क्या करती है, यानी कौन-कौन से कानूनी अधिकार हैं और पुलिस गिरफ्तारी के बाद क्या करती है। तो फ्रेंड्स, इस बारे में बात करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल पर नए हैं, यानी मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ लीगल इन्फॉर्मेशन के, उसके नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे किसी व्यक्ति को पुलिस गिरफ्तार करती है तो गिरफ्तारी के बाद क्या करती है। जैसे किसी व्यक्ति को फ्रेंड्स पुलिस गिरफ्तार करती है तो गिरफ्तार करने के बाद उसको पुलिस स्टेशन ले जाती है और उसको गिरफ्तारी का कारण बताती है। ये अधिकार है उस व्यक्ति का। तो ये बताती है कि हमने आपको क्यों गिरफ्तार किया है, आपने किस प्रकार का अपराध किया है, यानी जमानती अपराध किया है या गैर जमानती अपराध किया है, यानी इसकी जमानत कहाँ से होगी, किस प्रकार होगी, तो कितने लोग लगेंगे, ये सारी जानकारी उस व्यक्ति को देती है। फ्रेंड्स, यदि अगर बहुत ही गंभीर किस्म का अपराध नहीं है तो अगर उसको जमानती अपराध है तो पुलिस के पास ये पावर होती है कि उस व्यक्ति को उसके परिजनों को बुलाकर उसको थाने से ही जमानत दे दी जाती है। तो गिरफ्तारी के बाद ये करती है। लेकिन अगर पुलिस को ये अधिकार है, यानी ये कर्तव्य है, और उस जो गिरफ्तार व्यक्ति है उसका अधिकार भी है कि जैसे ही पुलिस गिरफ्तार करती है तो उसके मनपसंद व्यक्ति को, यानी उसके घर वाले या किसी रिलेटिव को पुलिस बताती है कि हमने आपके व्यक्ति को गिरफ्तार किया है यहाँ से, और कहाँ पर उसको रखा है, यानी किस पुलिस स्टेशन में रखा हुआ है और किस अपराध के लिए गिरफ्तार किया हुआ है, ये कारण बताती है गिरफ्तार हुए व्यक्ति के रिश्तेदारों को। ये उस जो पुलिस अधिकारी ने जिसने किया है ये उसका कर्तव्य होता है और जो व्यक्ति गिरफ्तार है उसका अधिकार होता है ये। तो गिरफ्तारी के सारे रीज़न यानी कारण बताती है और उसके परिवार के व्यक्ति को सूचित करती है और किस जगह पर रखा हुआ गिरफ्तार करके ये भी बताती है। और गिरफ्तारी के बाद उस व्यक्ति का अधिकार होता है, यानी पुलिस का कर्तव्य है कि crpc की धारा सत्तावन में यानी सत्तावन में बताया गया है कि गिरफ्तार करने के बाद उस व्यक्ति को कोर्ट में पेश किया जाएगा, यानी मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार करने के बाद पेश करना होता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को कहीं दूर गिरफ्तार किया गया है और वहाँ से आने जाने का जो समय है वो टाइम काफ़ी ज़्यादा लगता है, 24 घंटे से ज़्यादा, तो जो आने जाने का समय है, जो लाने का समय है, तो उसको हटाकर 24 घंटे में ही मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस उस व्यक्ति को गिरफ्तार जो जिसको करती है उसको पेश करेगी। यह गिरफ्तार व्यक्ति का अधिकार होता है।
और जो घटना की जानकारी लेती है, मान लीजिए जिस व्यक्ति को पुलिस गिरफ्तार करती है उससे सारी जानकारी लेती है, तो जानकारी लेने में कुछ साक्ष्य इकट्ठा करती है, तो कई बार पुलिस ऐसे व्यक्ति के साथ मारपीट करती है। पुलिस को मारपीट करने का अधिकार नहीं है और मारपीट के दौरान कई बार ऐसा होता है कि उस व्यक्ति से किसी सादे पेपर पर सिग्नेचर करवा लेती है, यानी बयान लिख, अब बाद में पुलिस अपना बयान लिख लेती है और पहले उसे सादे पेपर में सिग्नेचर करवा लेती है, जिससे उस व्यक्ति को धमकाकर उससे अपराध कबूल करवा लिया जाता है। तो मैं आपको बता दूँ कि एविडेंस एक्ट जो होता है उसके सेक्शन 24, 25, 26 में बताया गया है कि ऐसे एविडेंस की कोई वैल्यू नहीं होती, यानी कि अगर पुलिस ज़बरदस्ती किसी व्यक्ति से कन्फेशन करवाती है, यानी कोई बयान लेती है, तो इस बयान की कोई वैल्यू नहीं होती। जो बयान होते हैं वो मजिस्ट्रेट के सामने होते हैं, तो कोई भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर पुलिस ज़बरदस्ती किसी बात को आपसे कहलवाती है तो वो बात कहने के लिए आप बाध्य नहीं हैं। अगर मारपीट करती है तो आप ये बात जैसे ही मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस पेश करेगी तो ये सारे अपनी बात को वहाँ पर मजिस्ट्रेट के सामने बताएंगे कि पुलिस हम मुझसे ज़बरदस्ती बयान ली है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका अधिकार है। जैसे ही मजिस्ट्रेट के सामने जो बयान होते हैं वहाँ पर आपको सत्यता बतानी होती है। पुलिस के सामने कोई भी बयान देने के लिए आप बाध्य नहीं होते, यानी अपने खिलाफ कोई भी बयान देने के लिए बाध्य नहीं होते कि ज़बरदस्ती पुलिस किसी बात को लिखवा ले या कहलवा ले, तो ये आपका अधिकार है। उसके बाद मजिस्ट्रेट के सामने जो बयान होते हैं उन्हीं बयान की वैल्यू होती है, यानी जो आप सच्चाई है, जो आपने अपराध नहीं किया तो उसको ज़बरदस्ती कबूल करने की आवश्यकता नहीं है। और जब भी पूछताछ पुलिस करती है तो पुलिस से आप ये डिमांड कर सकते हैं, आपका अधिकार है कि आप अपने मनपसंद वकील से जो भी बात करने के बाद ही आप पहले वकील से बात करेंगे, उसके बाद ही, ही मैं कोई स्टेटमेंट दूंगा, यानी कोई बयान दूंगा या कोई आपको जानकारी दूंगा, तो ये आपका अधिकार है। लेकिन ये आपका अधिकार है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि जैसे ये जो पैसे वाले लोग होते हैं वो लोग ऐसा करते हैं कि पहले पुलिस से बातचीत कर लेते हैं, उसके बाद ही पुलिस को कोई स्टेटमेंट देते हैं। जनरली लोग जो मिडिल क्लास या नॉर्मल लोग होते हैं उनके लिए पॉसिबल नहीं होता कि वकील को वो थाने पर बुलाएं। तो ये आपकी जानकारी के लिए मैंने बता दी है, क्योंकि जो पैसे वाले लोग होते हैं वही लोग पहले वकील से सलाह करते हैं, उसके बाद ही पुलिस को कोई बयान देते हैं। लेकिन ये आपका अधिकार है, आप जान लीजिए। यदि लेकिन अगर पूछताछ के दौरान पुलिस कई बार रिमांड की डिमांड करती है, यानी कोर्ट से कि रिमांड आपने सुना होगा, रिमांड की डिमांड करती है। अगर रिमांड के दौरान पुलिस आपसे मारपीट करती है, कोई अभद्र व्यवहार करती है, तो आप मजिस्ट्रेट से ये मांग कर सकते हैं कि आपका मेडिकल करवाया जाए। आप मेडिकल करवाइए, यदि आपके साथ कोई भी मारपीट हुई है तो जैसे ही वो मारपीट की जो चोट है उसका मेडिकल आप करवाइए, मेडिकल उसको लगाकर कोर्ट में आप इस बात की मजिस्ट्रेट से शिकायत कर सकते हैं कि पूछताछ के दौरान मेरे साथ मारपीट की गई है और अभद्र व्यवहार किया गया है, जिसमें पुलिस के खिलाफ आप कोर्ट में कंप्लेंट कर सकते हैं।
और पुलिस का यह अधिकार है कि जैसे पुलिस आप गिरफ्तार करेगी आपको, तो जो जिस व्यक्ति ने गिरफ्तार किया है उस व्यक्ति का यह कर्तव्य है और आपका अधिकार भी है कि आपके खाने पीने की व्यवस्था और अच्छा पानी पीने की व्यवस्था आपके जो पुलिस के द्वारा की जाएगी आपके लिए। तो ये आपका अधिकार है, खाने पीने और आपके स्वास्थ्य की व्यवस्था पुलिस आपकी देख रेख करेगी। तो ये आपका अधिकार है, इन अधिकारों को जानें और आपके साथ कोई भी इस तरह के कोई होता है तो आप अपने अधिकारों को से अवेयर रहें। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है आपको ज़रूर पसंद आएगी। इस बारे में कुछ और आपको जानना या समझना हो तो या या इससे रिलेटेड कोई अन्य टॉपिक चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much watching for this video. Stay connected and जय हिंद।